Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, जो कि हमारी इंडियन इकोनॉमी बुक से है। अब गाइस सबसे पहले इसके मीनिंग से स्टार्ट करेंगे, लेकिन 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 उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करो और बेल आइकन को प्रेस करो फॉर न्यू मोर वीडियोस। ठीक है, छोटा सा बेल आइकन है ना, उसको प्रेस करना है। और आप अपने डाउट कहाँ पूछ सकते हो, youtube या फिर इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey, पूछ सकते हो। अब स्टार्ट करते हैं हम अपना चैप्टर। तो गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन। होता क्या है, देखो हम लोग ये किस बुक से पढ़ रहे हैं, सबसे पहले तो इंडियन इकोनॉमी की बुक से पढ़ रहे हैं। तो यानी कि ये जो चैप्टर है गाइस, ये एक हमारे इंडिया की इकोनॉमी कह लो या किसी भी देश की इकोनॉमी के लेवल पर बताया जा रहा है। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन होता क्या है, तो सबसे पहले ह्यूमन कैपिटल क्या होता है, तो उससे पहले कैपिटल क्या होता है गाइस। तो देखो देश के नज़रिए से कैपिटल दो टाइप की होती है, एक होती है फिजिकल कैपिटल, एक होती है ह्यूमन कैपिटल। फिजिकल कैपिटल किसे कहते हैं, जैसे आप फिजिकली देख सकते हो, छू सकते हो, जो कि हमारे प्रोडक्शन में काम आती है, जैसे कि मशीन हो गई, रॉ मटेरियल हो गया, बिल्डिंग हो गई, फिजिकल कैपिटल है। आपने पैसा इन्वेस्ट कर रखा है, वो आपकी फिजिकल कैपिटल है, है ना, छू सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन ह्यूमन कैपिटल क्या होती है? ह्यूमन कैपिटल होती है गाइज हमारी नॉलेज, हमारी एबिलिटी, हमारा स्किल, हमारी एजुकेशन, जिसे हम देख नहीं सकते। आप देख सकते हो मैं कितनी पढ़ी लिखी हूँ, लेकिन आप महसूस ज़रूर कर सकते हो कि हाँ पढ़ी लिखी हूँ तभी आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, है ना। तो यानी कि जो भी स्किल होता है, एबिलिटी होता है, इसको हम देख नहीं सकते हैं, बट ये हमारे अंदर इनहेरिटेड होती है, हम इसे और डेवलप कर सकते हैं। बहुत तरीके होते हैं अपने में स्किल डेवलप करने के, हमारे में एबिलिटी लाने के बहुत सारे तरीके हैं, अभी हम पढ़ेंगे भी उस चीज़ को, लेकिन इसे हम छू और देख नहीं सकते हैं, राइट। तो फिजिकल कैपिटल को तो छू सकते हैं, जाके देख सकते हैं, भाई मशीन रखी है, छू ली, बड़ी बहुत अच्छी मशीन है, बड़ी लाल कलर की मशीन है, येलो कलर की है। लेकिन पढ़ाई को, जो हमारे अंदर एबिलिटी है, नॉलेज है, उसे हम छू और देख नहीं सकते। That is called the human capital. Human capital क्या होती है? Human capital is the ability, knowledge, skill, education of a person. ठीक है, अब दो टाइप की एक देश के पास कैपिटल होती है और दोनों ही कैपिटल बड़ी ज़रूरी होती है गाइस एक देश को आगे बढ़ाने के लिए। पहले लेकिन इसके बीच के थोड़े से डिफरेंस मैं बता देती हूँ जो कि हमारी बुक में भी गिवन है। जो फिजिकल कैपिटल है ना गाइस, ये आप उसके ऑनर से सेपरेट कर सकते हो। लाइक अगर कोई मशीन पड़ी है तो आप उसके ऑनर से उसको लेके जा सकते हो, मशीन को निकाल के लेके जा सकते हो। बट ह्यूमन कैपिटल में इसका जो ब्रेन है आप उससे नहीं ले सकते, तो आप उसे ऑनर से सेपरेट नहीं कर सकते हो।
अब दूसरी चीज़ गाइस, ये जो फिजिकल कैपिटल है, जो ये मशीन है, ये डेप्रिशिएट हो सकती है, लेकिन ह्यूमन कैपिटल, हमारी नॉलेज डेप्रिशिएट हो सकती है, लेकिन हम इसे समय के साथ साथ और ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं अगर हम इसमें इन्वेस्टमेंट करते रहें। लेकिन इसका तो पक्का है कि ये डेप्रिशिएट होगी होगी, लेकिन ये हमें पता है एजुकेशन हमारी डेप्रिशिएट नहीं होती, लेकिन धुंधली पड़ जाती है। अगर आप दो साल या आठ साल या दस साल किताबें नहीं पढ़ोगे तो वो चीज़ें ऑफकोर्स धीमी हो जाएंगी, नहीं समझ आएंगी, राइट। तो फिजिकल कैपिटल को हम लोग थोड़ा बहुत डेप्रिशिएट, फिजिकल कैपिटल तो होती है, लेकिन ह्यूमन कैपिटल को हम ठीक रख सकते हैं बाय इन्वेस्टिंग समय, यानी कि इन्वेस्टिंग द टाइम। आप इसको इसके ऑनर से दूर कर सकते हो, बट इसे नहीं कर सकते, इसका दिमाग इससे नहीं छीन के लेके आ सकते आप, राइट। अब ह्यूमन कैपिटल यानी कि ह्यूमन कैपिटल यानी कि ये जो है गाइज, आप कहीं से इंपोर्ट भी नहीं कर सकते, बाहर से कोई इंपोर्ट नहीं कर सकते, बट जो मशीन्स वगैरह है आप बाहर से इंपोर्ट कर सकते हो, है ना। ये एक कंट्री से दूसरी कंट्री में बहुत ज़्यादा आप भेज सकते हो मशीनें, है ना, रॉ मटेरियल, लेकिन ह्यूमन कैपिटल नहीं। मोबिलिटी होती है बट इतनी नहीं होती है। हम लोग अगर बाहर जाके काम करना चाहते हैं, अमेरिका, लंदन, कहीं पर भी हम कर सकते हैं, बट सबसे ज़्यादा ट्रेड किस चीज़ का होता है गाइस? फिजिकल कैपिटल का, राइट। और एक देश को चलाने के लिए दोनों ही ज़रूरी है, हमें फिजिकल कैपिटल भी ज़रूरी है, ह्यूमन कैपिटल भी, क्योंकि अगर आपने बहुत अच्छी मशीन लगा दी लेकिन इसको चलाने वाला बेचारा सोच में पड़ा हुआ है कि कैसे चलाऊं, तो ये मशीन का यूज़ नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर इसी को चलाने वाला पढ़ा लिखा बंदा एमबीए करके आ गया तो इस मशीन को अच्छी तरह चला के प्रोडक्शन को वन लाख टन तक बढ़ा देगा। तो हमें दोनों चीज़ें चाहिए होती हैं, हमें फिजिकल कैपिटल भी चाहिए, ह्यूमन कैपिटल भी चाहिए अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए। अब हम बात करेंगे गाइस ह्यूमन कैपिटल, जो हमारा चैप्टर था ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन। आपको ये तो पता चल गया कि ह्यूमन कैपिटल क्या होती है, हमारी नॉलेज, हमारा स्किल, हमारी एबिलिटी, हमारी एजुकेशन होती है, लेकिन उसको कैसे बनाया जाता है, ह्यूमन कैपिटल फॉर्म कैसे की जाती है, फॉर्मेशन कैसे होते हैं। Human capital formation means development of skill, ability कैसे लाया जाता है। तो गाइस पांच सोर्सेज है जिसकी वजह से हम आ, अपनी देश की ह्यूमन कैपिटल को फॉर्म कर सकते हैं, फॉर्मेशन कर सकते हैं, बना सकते हैं। फॉर्मेशन मतलब बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? तो सबसे पहली चीज़ जो मैं आज आपको पढ़ा रही हूँ, that is expenditure on education. आप पढ़ाई पर पैसा खर्च करके अपने आप को स्किल, अपने में एजुकेशन, अपने में डेवलपमेंट सब कुछ कर सकते हो अगर आप पढ़े लिखे हो। क्यों? क्योंकि आपको जो एजुकेशन है गाइस वो बहुत चीज़ें जो कि वर्ड्स में डिस्क्राइब नहीं कर सकती, वो चीज़ें आपको नॉलेज प्रोवाइड कर देती है जो कि हमारे जीवन में आगे बढ़ने के लिए हमें बहुत ज़रूरी है। क्यों एक माँ बाप बहुत महंगी फीस वाले स्कूल में भी बच्चे को डालते हैं? क्यों डालते हैं? क्योंकि उन्हें पता है कि वो क्या कर रहे हैं, वो एक इन्वेस्टमेंट करते हैं। क्या करते हैं गाइस? एक इन्वेस्टमेंट करते हैं। क्यों? क्योंकि जो वो आज फीस भर रहे हैं ना, उनको पता है जब मेरा बच्चा पढ़ लिख के निकलेगा तो इससे ज़्यादा उसकी कई गुना ज़्यादा सैलरी होगी।
ठीक है, तो तभी एक पेरेंट्स जो है महंगे स्कूल में डाल देता है, एजुकेशन के पीछे भागता है कि भाई हमारा बच्चा अच्छा पढ़ लिख जाए। काहे, क्यों? क्योंकि उन्हें पता है अगर ये पढ़ लिख गया, ये कुछ बन गया तो ये बहुत पैसा कमा सकता है, तो उसके आगे ये फीस कुछ भी नहीं रहेगी। इसलिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट खर्चा जो होता है वो होता है हमारी एजुकेशन पर, जिससे हमारे में स्किल एबिलिटी आती है। आज अगर मैं आप लोगों को पढ़ा पा रही हूँ तो मेरे में जो स्किल है, एबिलिटी है, वो क्योंकि मैं पढ़ी लिखी हूँ तभी पढ़ा पा रही हूँ, ठीक है। तो सबसे पहला खर्चा तो एजुकेशन है guys. Second, expenditure on health, यानी कि हमें अपने स्वास्थ्य, अपने हेल्थ पर भी गाइस पैसा खर्चना पड़ता है और करना चाहिए, 110% करना चाहिए। अगर आपका शरीर स्वस्थ नहीं है, अगर मैं आज बुखार में होंगी, मैं अगले दिन फिर जुकाम है, फिर उसके बाद कुछ है, मैं नहीं पढ़ा पाऊंगी। मैं यानी कि कितनी भी एजुकेटेड हूँ लेकिन हेल्थ वाइज अगर मैं वीक हूँ तो मैं अपने काम को नहीं कर सकती। तो एक इंसान के लिए गाइज, एक बंदे के लिए एजुकेशन अगर दिमाग से चलाती है, मतलब एक पहिया है साइकिल का, तो दूसरा पहिया हमारी हेल्थ है गाइज। हेल्थ अगर सही नहीं है तो हमारी साइकिल आगे नहीं बढ़ सकती। एजुकेशन को आगे बढ़ाने के लिए हेल्थ मजबूत, यानी कि आपके दिमागी तौर पर स्वस्थ होना, शारीरिक तौर पर स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। एंड शारीरिक तौर पर स्वस्थ होने का मतलब है अगर आप बीमार हो तो आप काम अच्छे तरीके से दिमाग चला ही नहीं पाते, जुकाम होता है हमारा कंसंट्रेशन वीक हो जाता है। तो एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ बहुत ज़रूरी है एक देश की ह्यूमन कैपिटल फॉर्म करने के लिए। अभी देखो हमारी सरकारों ने दोनों पर काम किया है। हमारी सरकार ने एजुकेशन भी देखो, प्राइमरी स्कूल, सेकेंडरी स्कूल्स क्या है, सरकारी स्कूल फ्री ऑफ कॉस्ट कर रखे हैं। हेल्थ के लिए कितने गवर्नमेंट हॉस्पिटल बनाए गए हैं, क्योंकि हमारे देश में अगर बंदे पढ़े लिखे होंगे, स्वस्थ होंगे, तभी हमारा देश आगे बढ़ सकता है। तो इसलिए एक्सपेंडिचर एजुकेशन और हेल्थ दोनों पर किया जाता है गाइस एक देश की ह्यूमन कैपिटल को अच्छा बनाने के लिए। थर्ड होता है guys on the job training. On the job training जो है गाइस वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से है। लाइक like, अगर आप हम लोग किसी जॉब पर जाते हैं तो हमें वहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है, है ना। ऑन द जॉब ट्रेनिंग का मतलब यही हो गया कि जॉब पर ट्रेनिंग। अब उससे हमें एजुकेशन स्किल कैसे आता है, क्योंकि वहाँ पर हमें काम सिखाया जाता है और जब काम सिखाया जाता है तो हमें स्किल डेवलप होते हैं। अब चाहे वो पढ़ा लिखा काम हो सकता है गाइज, या चाहे वो आपका बिना पढ़े लिखे से काम हो सकता है। देखो स्किल जो होता है ना उसका पढ़ाई से रिलेशन नहीं होता, स्किल का पढ़ाई से रिलेशन नहीं होता। अगर कोई बंदा कारपेंटर है या कोई बंदा प्लम्बर है तो ज़रूरी नहीं वो पढ़ा लिखा है, लेकिन उसमें वो स्किल है, राइट। तो जो स्किल होता है ना उसके लिए पढ़ा लिखा होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। लेकिन स्किल जो डेवलप किया जाता है गाइस वो ऑन द जॉब ट्रेनिंग से, चाहे आप किसी कंपनी में जा रहे हो तो आपको पढ़े लिखे वाली चीज़ें सिखाई जाएंगी, लैपटॉप पे कैसे काम करना है, कैसे मेल्स भेजनी है एंड ऑल। लेकिन अगर आप कहीं पर अगर प्लम्बर का काम सीखने जा रहे हो तो वहाँ पर आपको वो चीज़ें सिखाई जाएंगी, राइट।
अब दोनों ही केस में हमें दोनों ही चीज़ें नीडेड है। ऑन द जॉब ट्रेनिंग जो होती है ये हमें में स्किल लेके आती है, हमें सीखा सिखाती है चीज़ें, तो उससे भी क्या बनता है ह्यूमन कैपिटल, क्योंकि आप कोई नई चीज़ सीख रहे हो वहाँ पे जाके। अब एक प्लम्बर के पास अगर एक बंदा गया और वहाँ पे वो सीख कर निकला तो हम ये नहीं कह सकते कि उसमें स्किल नहीं है, उसमें स्किल है। मैं हमेशा एक चीज़ कहती हूँ गाइस, पढ़े लिखे होने के साथ साथ ना कई लोग ना बहुत पढ़ लिख जाते हैं लेकिन दिमाग यूज़ करना नहीं जानते, इसलिए पढ़े लिखे होने के साथ साथ ना स्किल डेवलप करना और चीज़ों को ऑब्जर्व करना, हर एक काम के पीछे का रीज़न जानना बहुत ज़रूरी है। यानी कि ये काम आखिर हो रहा है तो कैसे हो रहा है, ये तिगड़मबाजी हो रही है तो कैसे हो रही है, वो बहुत ज़रूरी होता है। तो वो चीज़ डेवलप करना यानी कि स्किल लेके आना बहुत ज़रूरी होता है। तो अपने पढ़ाई के साथ साथ और जो अदर टेक्निकल एक्टिविटीज़ होती है उसमें भी हमें ध्यान देना चाहिए, ठीक है। फोर्थ गाइस होता है एक्सपेंडिचर ऑन माइग्रेशन। अब हम ये कह रहे हैं कि खर्चा करो माइग्रेशन पर तो ह्यूमन कैपिटल फॉर्म होगी। अब माइग्रेशन का मतलब क्या होता है, पहली बात गाइस माइग्रेशन का मतलब होता है जब कोई बंदा एक गांव से कह लो या किसी भी जगह से निकल के शहर में आता है या कोई अच्छी डेवलप जगह पर आता है तो उसे माइग्रेशन कहते हैं। अब लोग यहाँ से यहाँ आते ही आते हैं, ठीक है। क्यों आते हैं गाइस? ताकि उनको एक अच्छी नौकरी मिल सके। अभी अगर उनको पता है कि यहाँ पर खेती हो रही थी, यहाँ पर फसलें उग रही थी और हमारे पास हम अच्छे पढ़े लिखे हैं, हमें कुछ और काम करना चाहिए, हमें कुछ डिफरेंट करना चाहिए, हम हम सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, हमें कुछ और करना है, तो उन्हें अपने लिए जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए माइग्रेट होना पड़ेगा, उन्हें बैंगलोर साइड या आईटी सेक्टर साइड शिफ्ट होना पड़ेगा, तो उसे बोलते हैं माइग्रेशन, ठीक है। अब माइग्रेशन पर क्या होता है, खर्चा होता है। क्यों? क्योंकि आप जहाँ पर भी जाके रह रहे हो यहाँ पे अच्छे बड़े मकान होने वाले हैं, टेक्निकल नॉलेज होने वाली है, महंगाई आने वाली है, ठीक है। तो आपको ये सारे खर्चे उठाने पड़ते हैं। तो आप में स्किल तो डेवलप हो रहा है, आप एक अच्छी नौकरी कर रहे हो, आपको सैलरी अच्छी मिलेगी, लेकिन you have to pay more expenditure on migration. आपको एक कॉस्ट ऑफ लिविंग भी मिलेगा वहाँ पे, आपको वहाँ पे खर्चा बिजली पर भी करना पड़ेगा, रहने पर भी करना पड़ेगा, हाई रेंट भी पे करना पड़ेगा। तो that is called expenditure on migration. अभी दिल्ली में रहना भी आसान नहीं है, दिल्ली के भी अगर आप रेंट सुनोगे तो बहुत आसमानी छू छूते हैं एरिया वाइज, है ना। तो ये क्या है, आपको जैसी जगह पर जाके रहना होता है वहाँ पर वैसे ही खर्चा करना पड़ता है, और वो खर्चा अगर आपको ह्यूमन कैपिटल फॉर्म कर रहा है तो इसलिए उससे हमारी ह्यूमन कैपिटल फॉर्म होती है जब अगर हम माइग्रेशन पर खर्चा करके वहाँ पर एक अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी हमें मिलती है, तो ये भी ज़रूरी है। इससे भी ह्यूमन कैपिटल फॉर्म होता है, आप नौकरी करोगे, आप में स्किल डेवलप होगा, आप अच्छी जगह पर लगोगे, राइट। इसके बाद गाइस नेक्स्ट होता है fifth, expenditure on information. Expenditure on information पर पैसा खर्च करो और ह्यूमन कैपिटल बनाओ। अब इसका क्या मतलब है गाइस? अब इसका मतलब होता है कि अगर एक बंदा है ठीक है, उसको कोई नॉलेज चाहिए तो भैया पैसा तो खर्च करना पड़ेगा ना। या तो आज के टाइम में तो मैं ये कहती हूँ कि नॉलेज फिर भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है, कहाँ से? नेट से, है ना। इंटरनेट ने हमें इतनी सुविधाएं दे दी हैं अब, लेकिन उसके लिए भी हमें डाटा का रिचार्ज तो कराना ही पड़ता है, वो तो फ्री नहीं है, राइट। तो एक्सपेंडिचर ऑन इंफॉर्मेशन का मतलब क्या है? आपको किसी कॉलेज की इन्फॉर्मेशन चाहिए, आपको देश के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, आपको किसी यूनिवर्सिटी की इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो उस पर आपको पैसा खर्च करना पड़ता है। और जब आप पैसा खर्च करते हो, उसके बारे में इंफॉर्मेशन गैदर कर लेते हो, तो आप नॉलेजेबल बन जाते हो, राइट। तो यानी कि हमें डिफरेंट डिफरेंट इंफॉर्मेशन पर भी पैसा खर्च करना पड़ता है, तभी हम उसे ग्रैस्प कर पाते हैं, ले पाते हैं, ऑब्जर्व कर पाते हैं, है ना। तो पैसा तो खर्च करना पड़ता है भाई। अब चाहे इंटरनेट के पैसे पे खर्च करें, youtube चलाने कर भी इंटरनेट का रिचार्ज कराना ही पड़ता है, राइट। तो गाइज ये फाइव सोर्सेज हैं जहाँ पर हम पैसा खर्च ज़रूर करते हैं। ऑन द जॉब ट्रेनिंग में तो चलो जॉब ही मिल जाती है, है ना, लेकिन और जो ये चार सोर्सेज हैं इनमें पैसा खर्च करना पड़ता है। तो अब ये पांच सोर्सेज हैं गाइज जहाँ पे ह्यूमन कैपिटल फॉर्म होती है। सबसे पहला हमारी एजुकेशन, दूसरा हमारी health, third on the job training, fourth expenditure on migration and the fifth is expenditure on information. ये पांचों से हमारे देश की ह्यूमन कैपिटल फॉर्म होती है गाइज। तो आई होप गाइज आपको ये चैप्टर इंटरेस्टिंग लगा होगा और काफ़ी इंटरेस्टिंग है भी, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे बिना मैं जाने नहीं दूंगी, ठीक है। और आप अपने डाउट youtube पर पूछ सकते हो। Thank you guys.